यूपी की योगी सरकार ने बाहुवली विधाक मुखतार अंसारी के खिलाफ फिलहाल चल रही कारवाईयों में सबसे बड़ा एक्शन बुधवार को लिया लखनो के पुलिस कमिशनर सुजीत पांडे ने मुखतार के दोनों बेटों उमर और अबास अंसारी पर इनाम घोशित कर दिया है यानि यूपी पुलिस की नजर में बाहुबली विधाक मुखतार के दोनों बेटे अब इनामी अपराद ही हैं आपको बता दें कि अभी कुछ दिनों पहले ही लखनों के डॉली बाग में अवैत कबजे वाली दो टावर बिल्डिंग गिराए गई थी। इन पर मुखतार अंसारी के बेटों के कबजे का आरोप था। इस इमारत को गिराने के बाद दोनों बेटों के खलाफ अवैत कबजे के आरोप में FIR दर्च कराए गया था। ये केस उमर और अब्बास अंसारी के खलाफ लखनों की हजरत गंज कोटवाली में दर्च कराए गया था। दोनों पर अवैत कबजा करने, साजिश, रचने और जालसाजी करने की धराएं लगाए गए थी। बाहुबली विधायक के परिवार के खलाफ हुए इस एक्शन ने पूरे पुर्वांचल की राजनीती में खलबली मचा दी है। इससे पहले गाज़िपूु पुलिस ने मुखतार अंसारी की पत्नी आफसा अंसारी के खलाफ भी गैंक्सर लगा दिया है। अब मुखतार अंसारी के बेटे फरार हैं और पुलिस के नजर में अपराध ही है। यूपी के सियम योगी आदे तिनात ने एलान किया है कि बाहुवली विधायक मुखतार अंसारी के नेटवक को बरबाद कर दिया जाएगा। इसके बात से ही यूपी परशासन और पुलिस मुखतार अंसारी और उनके लोगों के खिलाफ ताबर तोड कारवायां कर रही हैं। मुखतार अंसारी फिलहाल पंजाब की रोपर जेल में बंद है पुलिस की माने तो मुखतार अंसारी की बी वारंट भी तयार है इस समंद में कोट से जैसा आदेश मिलेगा आगे वैसे ही कारवाई की जाएगी अबास और उमर पर इनाम का एलान होने के बाद अब जल्द ही इनकी गिरफतारी की आशंका जताई जा रही है पिछले महीने से जारी कारवाईयों में यूपी पुलिस ने बाहुबले विधायक के आर्थिक नेटवर्क को जबरदस्त नुकसान पहुचाने का दावा किया है यूपी पुलिस के मताबिक मुखतार अंसारी की नेटवर्क को सालाना 48 करोड की आय बंद हो चुकी है पुलिस ने दवा किया कि वारणासी जोन में मुखतार अंसारी के लोगों द्वारा कथित तोर पर चलाय जा रहे हैं मचली, बूचल खाने, कोईला कारूबार, वसूली गैंग इत्यादी को दोस्त करने में काफी हद तक काम्याबी मिली है ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं